हेलो फ्रेंड्स आप सब्सक्राइब कर लीजे वीडियो को अंतर दीखिए जिससे कोई जानकारी अपी छूटे नहीं चुरू करते हैं आज की वीडियो को फ्रेंड्स मैं आप पताना चाहूंगा यह फाइन एक्सपेटिट जो कट ओफ है वो रिटन एक्जाम प्लस टाइपिंग टैस दौनों के मार्क्स एड़ करकर उसकी कट ओफ निकाली गई है आपका जो इसमें रिटन एक्जाम जो था वह 100 मार्क्स का था और आपकी टाइपि थी इंग्लिश तो दौनों 25 नंबर की थी फ्रेंड्स ठीक है ना तो मैं आपको बता जिता हूं इसमें कॉम्प्टिशन जो है वो ज्यादा है 85 से लेके 89 या 89-90 जो मार्क्स लाए हैं केंड़ेट्स उनके बीच में सबसे जादा कैंड्स ने यह मार्क्स अच्छीव किए इसी काड़ोस्ट में कॉम्प्टिशन सबसे जादा रहेगा ठीक है ना तो फ्रेंड्स चली शूब करते हैं मैं आपको बता जीता हूं जैसे कि मैं आपको पहले बताना चाहूंगा कट आफ तो यह रहेगी आप इसके पर चेक कर पा रहे हूं यूर की रही 128 से 132 ठीक है ना रेटेन मिसकी यूर की कट आफ जो रही थी वह 79 रही थी ठीक है और 85 से मैंने जैसे बताया कि 90 की बीच में कैंड़ेट्स की सबसे अधि जैसे सपोज किसी के नंबर है 87 अब 87 में उसने टैपिंग भी दी तो टैपिंग इंग्लिश की जो रहती है फैंट्स उसमें क्या रहता है कि लोग इंग्लिश की इसली कर लेते हूं यह तिन दिक्कत नहीं रहती है तो 23 मार्क 25 में से 23 मार्क सच्छिव करना मुश्किल नही है आसानी से अच्छिव किये हैं लोगों ने ठीक है और हिंदी के टैपिंग लोगों के लिए मुश्किल रहती है केंडिस जो भी है उनके लिए मुश्किल रहती है थोड़ा उनने डिफकल्टी आती इस चीव में तो 21 मार्क उसके मांगते है तो 131 आ रहा है ठीक ना यानि सब्सक्राइब करें धन्यवाद फ्रेंड्स